Karan Aujla.
Sohan ji music teen this side. तो जैसा कि आपको पता ही है कि करण भाई ने अपनी ब्रांड न्यू ईपी का poster ड्रॉप कर दिया है। ईपी का टाइटल है Four You, जो कि मैंने कल की वीडियो में ही बता दिया था, रेगुलर व्यूअर्स को तो पता होगा। बाकी इस वीडियो में तुम्हें इस ईपी में म्यूजिक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दूंगा, प्लस कोलैबोरेशंस होंगी या नहीं ये भी पता लग जाएगा तुम्हें। तो बिना वक्त गवाए आपको बताऊं तो सबसे पहले poster का हल्का सा ब्रेकडाउन कर देता हूं। तो poster में करण भाई के चेहरे पे उनके बचपन की फ़ोटो है, मतलब छोटा करण है। और तुम अगर चेहरे के पीछे देखोगे तो हुक्म का साइन है, जो कि करण भाई की इंडस्ट्री में हुकूमत को इंडिकेट करता है। सबसे नीचे लिखा हुआ है कि आउट इन फैब। सो फरवरी में ईपी रिलीज़ होगी, तो फरवरी के लास्ट के दिनों को ही मान के चलो, क्योंकि जनवरी तो लगभग ख़त्म ही हो गया, तो फरवरी के लास्ट तक ईपी रिलीज़ हो जाएगी। एंड कैप्शन में करण भाई ने यह भी बता दिया कि इस ईपी में चार ट्रैक्स होने वाले हैं। वैसे तो खैर टाइटल से ही पता लग रहा है फोर ट्रैक्स है। और music producer का नाम लिखा है ikky। सो ikky के बारे में भी मैंने ऑलरेडी अपनी इस वीडियो में बता दिया था, बट कोई नहीं, थोड़ा सा अब दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ। जिन्होंने पहले ही देख लिया वो थोड़ा सा स्किप कर सकते हो। सो दीप रेहान की लेटेस्ट पोस्ट के नीचे भी ikky ने comment किया था, उसका करण ने भी रिप्लाई किया था कि who produced it by the way. So यहाँ से ये चीज़ पता चल गई थी और poster से तो कंफर्म हो ही गया कि इस पूरी ईपी का म्यूज़िक ikky ने प्रोड्यूस करा है। ikky की वर्सटैलिटी चेक करनी है तो दिलजीत दोसांझ का शॉफर और शुभ का बालर गाना चेक कर लेना, पता लग जाएगा ikky में कितना टैलेंट है। बाकी अब कोलैबोरेशंस की बात करते हैं तो करण भाई के फ्यूचर में कोलैब की एक्सपेक्टेशंस है वो है किंग के साथ। इससे रिलेटेड भी प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है मैंने, तुम चेक कर सकते हो। बट मुझे नहीं लगता कि इस ईपी में यह कोलैब होगा। इस ईपी में deepak dhillon के साथ में कोलैब होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि deepak dhillon ने इस poster के कमेंट्स में करण भाई को बर्थडे विश तो किया ही है, लेकिन करण भाई ने भी प्लेयर्स के बाद अपनी एक लाइव में deepak dhillon की आवाज़ की तारीफ भी की थी। सो बेशक यह कोलैब इस ईपी में ना आए, लेकिन आएगा ज़रूर, ये मैं बता रहा हूँ तुमको। और बाकी कोलैब तो डिवाइन एंड तेगी पन्नू के साथ में भी आएगा फ्यूचर में, बट इस ईपी में सबसे ज़्यादा चांसेस है deepak dhillon के साथ में होने का। बाकी that's it. अगर इतना लास्ट तक देख रहे हो तो comment में करण भाई को बर्थडे विश जरूर कर देना, इससे मुझे ये भी पता लग जाएगा कि तुम इतना लास्ट तक देखते हो, जिससे कि मैं तुम्हें हार्ट दे पाऊंगा। सो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखना।